हेलो स्टुडेंट्स वेल्कम टू दा ए लर्निंग क्लासज आफ एमेवियन आज के इस वीडियो में हम क्लास फॉर्ट साइन्स चैप्टर थ्री रेप्रोडक्शन इनिमल के बारे में पढ़ेंगे ठीक है इस चैप्टर में हम रेप्रोडक्शन एनिमल देट किब बर्थ यंग वन्स इन टॉपिक्स के बारे में जानेंगे सबसे पहले ये रेप्रोडक्शन के बारे में जानें बिसाइड पीफुल सो मने अनिमल टू लिविन देट एंड अरूं आवर हूं इस एर फैमिली लाइक कैट डॉग दोमस्टेक अनिमल सच एज हैंस एंड काउस एंड हाउस पेट्स लाइक डैट्स लिजर्ड एंड कॉक्रोच वी आलसो है अनिमल लिविंग इन पार्स एंड ट्री सच अज बर्ड स्क्वेरल एंड मंकी बच्वों आप सभी देखते होंगे आदमी के अलाम बिसाइड पीपल लोकों के अलामा हमारे घरों के आसपास या हमार घरों में भी कई सारे फैमिली रहते हैं जैसे बिली कुते और भी घरेली घरेलू जानवर ठीक है जैसे हैं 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 हो गई और हमारी गायब हैसे हो गई ठीक हैं यह सब रहते हैं कई सारे बर्ड के फैमिली रहती हैं ठीक हैं मंकी के स्वेरल के यह सब रहती हैं ठीक हैं Have you ever seen the young ones? They look quite similar to their parents, but so small in comparison. Where do they come from? आप सब देखे होंगे, क्या उन सब के बच्चों को देखे होंगे? इन जानवरों के, इन पक्षियों के? तो अगर आप देखे होंगे, तो वो ठीक अपने पैरेंट के ही तरह होते हैं, अपने मम्य बापा के तरह होते हैं, लेकिन वो उनके comparison में बहुत छोटे होते हैं, ठीक है? यह कहां से आते हैं? आप लोग सोचे हैं कभी? हम सब पढ़े हैं कि कुछ चीजे लिविंग तिंग से हैं, कुछ चीजे नॉन लिविंग तिंग से हैं। अब जो चीजे लिविंग तिंग से हैं, वो क्या करती हैं? वे अपने ही समान बच्चे पैदा करती हैं, ठीक है? और नॉन लिविंग तिंग उनके बच्चे पैदा नहीं होते हैं, ठीक है? तो लिविंग तिंग जब बच्चे पैदा करते हैं, तो इस प्रोसेस को क्या कह प्रजयनन कहते हैं ठीक यही कि रिप्रोड्य कुल करते हैं बच्चे किंदा कि अगर है तो क्या होगा कि कुछ समय बाद खतम होने लगती है ठीक है खराब होने लगती है और जो living things जो animal है जो human है ठीक है वो क्या करते हैं अब future में अपने ही जैसे अपने ही कास के लोगों को अपने ही जाद के लोगों को ठीक है बरकरार रखने के लिए बच्चे पाइदा करते हैं नहीं तो एक समय ऐसा है का अगर living things जो है reproduction करना बंद कर दें तो एक समय ऐसा आएगा कि धर्ती पर कोई भी living things नहीं बचेगी all animals reproduce but they reproduce in different way सबी जानवर जो है reproduction करते हैं लेकिन सबका अलग-अलग बेज होता है ठीक है कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो जो बच्चे के बज़ाए अंडे देते हैं जैसे birds हो गई फिश हो गई फ्रॉग स्नेक यह सब ठीक है अब आते हैं इनिमल्स डैड़ गिव बर्स टू यंग बंस ऐसे इनिमल्स के बारे हम जानते हैं जो बच्चे पायदा करते हैं जो अपने ही जैसे बच्चे पायदा करते हैं उनको ओरर मियमल्स के अंदर human भी आते हैं जो भी बच्चे पायदा करते हैं वो सब मैमल में आते हैं ठीक और कुछ ऐसे भी मैमल होते हैं आइए कुछ मैमल को देखते हैं और उनके बच्चों को देखते हैं जैसे कैट कैट कबच्चा किटन, गोट, कीड, होर्स, फॉल कंगारू, जोई, लौइन, कब, शीब, लैम ठीक है और बिच के बच्चों को पपी कहते हैं ठीक है तो यह हो गए मैमल कुछ ऐसे भी मैमल होते हैं जो अन्यूजूल होते हैं वेल, डॉल्फिन, बैट यह सब क्या होते हैं अन्यूजूल मैमल होते हैं ठीक है आप डॉल्फिन को मचली मत समझेगा यह मैमल है ठीक है और बैट ब यह पक्षी नहीं है यह बड्स नहीं है यह मैमल है ठीक उसके बाद आते हैं एनिमल डेट लेग्स उन एनिमल्स के बारे हम जानते हैं जो अंडे देते हैं ठीक है इनके बच्चे जो है अंडे के अंदर ही डेवलप होते हैं और अंडे फोटने के बाद यह बाहर आते हैं ठीक है यह ऐनिग आये एक की हम इस क्टेक्चे क्वश्य को जानते हैं एन ऐसे थीं बड़ हारिशल गारत यह जो अंड़ा होता है वो बहुत ही मोटा होता है ऑर mo accuse नबकिन उसकी सेल ठीक है जो ऊपर का वाइड कलर होता है ठीक है अंडे का वह एक सेल कहलाता है प्रोटेक्ट बेबी डेवलोप इंसाइड यह अंदर बच्चे को डेवलोप करने में उसका प्रोटेक्ट करता है बाहर से चोटना लगे इंदे सेंटर, और में और में इनल्द फोल यह जो है यह में बेबी में डेवलोप होता है रहाएं जो यह होता है या बाफ में इनल्द होता है यह केंड है है? इसको क्या कहते हैं इंब्रो जो यॉक जो है बेबी में डिवलफ होता है तो उसको एंब्रो कहते है एराउंड दे यॉकिस वाइड जेली-like substance कार्ड एल्बेमिन जो यल्लो पार्ट के बाहर एक पार्ट होता है वह जेली टाइप का होता है ठीक है वाइड कलर का उसको एल्ब च्रेक्ट जो झो लोक पार्ट जो बेबी में कंवल्ट होता है उसका पर्रेक्शन करता है ग्राविक और अंडे से एर्ष्राइग जो रहते हैं वह सास लेता है ठीक है है अब आजे बर्स के बारे में जानते हैं अलबर्स लेक्स मुस्त अप Deep ने तो ले दियर एक्स एंड रेज दियर बेबी इन आप्र लेंगे ए मदर बर्ड प्रोवाइट दे हीट ऑफ और बॉड़ी तो दे एक्ड बाई सिटिंग देम इन्कुबेशन जब बर्ड जो है अंडे देती है तो क्या करती है उस बर्ड उस अंडे के ऊपर बर्ड बैढ जात तो अंडे को गर्म रखना क्या कहलता है ंक डाता है और जब ऒ अंडा गर्म हो जाता है उसका पीण फिरिप्रेड फिरिइश हो daytime वह जाता है तो क्या होता है जो lightning डेवलप हो होता है बेवी में कनवल्ट हो जाता है और वह अंडे से बाहर निकल आता है तो अंडे से बाहर निकलने के प्रोसेस को क्या कहते हैं है ठीक है अब आई एंप बीविएंस के बारे में जानते हैं एंफिबी इंस कौन है यह जो पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं ठीक है इनको उभेचर कहते हैं ठीक यह कौन-कौन से होते हैं जैसे फ्रॉग हो गया ठीक है यह पानी में भी रहता है और बाहर भी रहता है जमीन पे भी ठीक उसके बाद फिस के बारम जानते हैं फिस भी एक देती हैं ठीक है यतने इंसेक्ट होते हैं वो भी एक देते हैं ठीक रेप्टाइल भी रेप्टाइल जो साफ हो गया जो रेंग के चलने वाले जानवर होते हैं उनको रेप्टाइल का जाता है रेप्टाइल के अंदर कौन-क प्रेब्स आपस्ट हैं जो अंडे न देखें क्या करते हैं बच्छे भी देते हैं ठीक जैसे स्नेक मेर्न पैरंट्स के भारें ठीक है अब आये care of young ones के बारे हम जानते हैं बच्चों की कैसे हम care करें in the same way your parents take care of you most animals take care of their eggs and babies जैसे हमारे आपके parents हमारी आपकी care करते हैं वैसे ही ज्यादतर सभी जानवर अपने अंडे और बच्चे की care करते हैं मैमल take care of their babies for a few for a very long period of time they hold their babies inside their body before giving birth to them after birth their babies feed on their milk जो मैमल होते हैं ठीक है जैसे हम आप हो गए ठीक उनको मैमल कहते हैं जो बच्चों को दूद पिलाते हैं वो मैमल होते हैं ठीक है वो काफी समय तक अपने बच्चे को पेट में रखे रहते हैं ठीक उसके बाद जब बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के बाद बच्चे को food के रूप में बच्चे के भोजन के रूप में दूद पिलाते हैं ठीक है monkeys carry their babies round and feed them मंकी क्या करता है कैसे क्यार करता है अपने बच्चे की हमेशा अपने साथ उसको लेके चलता है और दूद पिलाता रहता है इस फिमेल कंगारू इस ए मैमल देट है जे पॉच ऑन दियर बाड़ी सी कीप हर बेबी इन जो फिमेल कंगारू होती है उसके पेट में थैला होता है तो वो क्या करते है अपने बच्चे को उसी थैले में पैदा होने के बाद भी उसी थैले में रखता है ठीक है जब बढड़्श में निंष्ट अब दीछ बेबी इस ओन लई वेल बेबी वीर्श खाछत अंग इट पैरट्स फीड पिड ऐंड प्रोटेक्टच फ्रॉम adventures है बेबी पैदा होते हैं तो बहुत चुटेटे उसल्टे उस्ट पेरेंट्स क्या करते हैं इनके मुँ में लाके फीट्स को डालते हैं और अपने बच्चे को इन में इससे साफ हो गया चील बाज हो गया इन सब से शुरक्षा करते हैं ठीक है कुछ फिस ऐसी भी होती है जो काफी दिनों तक अंडे अपने मुँ में रखती हैं जब तक बच्चे पाइदा न हो जाएं क्रोकोडाइल लेग इन दस्वाइल एंड हाइड दिम बाई कवरिंग दिम विद ग्रास क्रोकोडाइल जो होते हैं वह जाडियों में अपने परच्चे नहीं कगोड़ते हैं humans are the only mammal that take care not only for their children but also the grandchildren सिर्फ human एक ऐसा अप्राड़ी है एक ऐसा मैमल है जो सिर्फ अपने बच्चों को ही नहीं अपने बच्चों के भी बच्चों को कि अपने बच्चों के भी बच्चों की सेवा करता है ठीक है उनको पालता पोस्ता उनकी केर करता है ठीक है बच्चों है चैप्टर है फिनिस हुआ सभी चैप्टर इस साइंस के सभी चैप्टर में वर्ड पावर लास्ट में दी गई है ठीक है उस वर्ड पावर को लर्न कर दीजेगा और आपको कुश्यन अंसर प्रोवाइड करा दिया जाएगा पीडिया के थ्रू ओके थेंक यू